शंकर ज्वेलर्स सिरसा, भरोका वाले शिशपाल सुधार व हवा सिंह सुधार का मशहूर हॉलमार्क ज्वेलरी शोरूम। हमारे यहाँ सोने व चांदी के आभूषण हर समय तैयार मिलते हैं और ऑर्डर पर भी तैयार किए जाते हैं। शंकर ज्वेलर्स, पीएनबी वाली गली रूड़ी बाजार, सिरसा। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें nine four six six seven three two zero zero five या nine four one six three eight eight four four two.
नमस्कार, लोकसभा चुनाव को लेकर के तमाम अपडेट जो है वो कहां से कौन प्रत्याशी संभावित है वो तमाम अपडेट जो है वो हम आप लोगों तक पहुंचा रहे हैं। लेकिन इसी बीच एक सबसे बड़ा सवाल जो है वो ये खड़ा होता है कि एक तरफ congress की ओर से जो है वो लगातार यही कहा जा रहा है, congress की ओर से कहें या फिर इंडिया गठबंधन की ओर से कहें कि आ, मोदी हटाओ देश बचाओ, ये नारा जो है वो लगातार जो विपक्षी पार्टी की ओर से जो है वो देखने को मिल रहा है। लेकिन वहीं अगर बात करें तो मोदी हटाओ देश बचाओ, तो ये नारा कैसे साबित सही साबित होगा, कैसे जो है वो इस नारे को जो है वो सही कर पाने में congress जो है वो सफलता हासिल कर पाएगी? क्योंकि इसके पीछे अगर कारण बताना चाहें तो मोदी को हटाने के लिए, भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से हटाने के लिए congress को जो है वो जीतने वाले कैंडिडेट जो है वो मैदान में उतारने पड़ेंगे। और congress की अगर बात करें तो जो तमाम Haryana congress की अगर बात करें तो जो जीतने वाले कैंडिडेट हैं, जिन पे लोग जो है वो कुछ हद तक जिनकी डिमांड जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो हो रही है, वो तमाम नेता जो है वो congress के चुनाव लड़ने से, लोकसभा चुनाव लड़ने से परहेज कर रहे हैं, इनकार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसे में जब जि, जिन लोगों की डिमांड है, जिन लोगों की, जिन नेताओं की लोग डिमांड कर रहे हैं कि उन्हें चुनाव लड़ना चाहिए, चाहे वो कुमारी शैलजा हो, चाहे वो रणदीप सुरजेवाला हो, चाहे वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा हो, चाहे इसके अलावा अगर बात करें तो किरण चौधरी हो, इन तमाम नेताओं की डिमांड जो है वो मांग लगातार जो है वो लोग कर रहे हैं और ये जो है वो लोकसभा चुनाव लड़ने से किनारा कर रहे हैं, परहेज कर रहे हैं। ऐसे में भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने भी साफ तौर पे कह दिया है कि वो विपक्ष के नेता हैं, इसलिए लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। अगर पार्टी हाईकमान चाहेगी तो दीपेंद्र हुड्डा जो है वो रोहतक से चुनाव लड़ सकते हैं। इसके अलावा कुमारी शैलजा भी जो है वो पहले मना कर चुके हैं, लेकिन उसके बाद जो है वो आ, उन्होंने जो है वो अपना फैसला थोड़ा पलटा जरूर कि congress हाईकमान अगर चाहेगी तो वो चुनाव जो है वो लड़ सकती हैं। लेकिन यहाँ पे अगर प्राथमिक इच्छा की बात करें तो प्राथमिक इच्छा कोई से भी नेता की जिनकी लोग डिमांड कर रहे हैं उनकी जो है वो चुनाव लड़ने की, लोकसभा चुनाव लड़ने की नहीं है। सभी के मन में अगर इच्छा है तो वो विधानसभा चुनाव लड़के मुख्यमंत्री बनने की है। Haryana से क्या congress का जो वो Haryana से भारतीय जनता पार्टी को हटाने का नारा है या फिर देश से जो है वो भारतीय जनता पार्टी को हटाने का नारा congress दे रही है, ये अभी तक समझ से परे है, ये अभी तक समझ नहीं आ रहा है। क्योंकि अगर Haryana से देश से अगर congress पार्टी जो है वो भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से दूर करना चाहती है तो यहाँ पे उन तमाम नेताओं को जो है वो लोकसभा चुनाव लड़ना चाहिए। अगर उनका नारा देश से हटाने का है तो वो चुनाव जो है वो लोकसभा चुनाव क्यों नहीं लड़ रहे हैं? अगर हरियाणा से देश हरियाणा से जो है वो भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से दूर करने का है तो फिर केंद्रीय स्तर पर जो है वो मोदी हटाओ देश बचाओ का नारा जो है वो लगातार congress पार्टी की ओर से क्यों दिया जा रहा है? ये सबसे बड़ा सवाल जो है वो उठ करके सामने आता है। अब ऐसे में अगर बात करें तो सिरसा की अगर बात करें तो सिरसा में डॉक्टर अशोक तंवर जो कि भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी जो है वो बनाए जा चुके हैं और उनके सामने लगातार जो है जो भी वीडियो हम लगाते हैं उस वीडियो के नीचे कुमारी शैलजा का नाम जो है वो प्राथमिकता के तौर पे लोगों के द्वारा लिया जा रहा है। कमेंट सेक्शन में कमेंट्स जो है वो आ रहे हैं कि कुमारी शैलजा को आना चाहिए, चुनाव लड़ना चाहिए। क्या कुमारी शैलजा के आने से कुमारी शैलजा जो है वो चुनाव जीत सकती हैं या फिर अशोक तंवर चुनाव जीत सकते हैं या फिर इनेलो या दूसरी पार्टियों से कोई प्रत्याशी आते हैं वो चुनाव जीत सकते हैं, वो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वहीं अगर बात करें तो सोनीपत की अगर बात करें तो सोनीपत से जो है वो भूपेंद्र हुड्डा, पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र हुड्डा की जो है वो डिमांड सबसे ज़्यादा चलती हुई दिखाई दे रही है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा को भी जो है वो चुनाव लड़ना चाहिए। अब ऐसे में congress के केंद्रीय नेतृत्व को तय करना है कि जो जीतने वाले कैंडिडेट हैं या जो कद्दावर नेता हैं उन तमाम नेताओं को जो है वो लोकसभा चुनाव में उतारा जाना चाहिए। जिस प्रकार से अभी भारतीय जनता पार्टी ने जो मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को जो है वो मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिलवा करके लोकसभा चुनाव में उतारा है और नायब सैनी को लोकसभा से विधानसभा में लेकर के आ रहे हैं, तो उसी प्रकार से जो लोकसभा में जो जीतने वाले कैंडिडेट हैं congress के, उनको जो है वो इस्तीफा दिलवा करके जो है वो विधानसभा में जो है वो उतारा जा सकता है। यानी कि अल्टरनेट ऑप्शन जो है वो इसके अलावा बहुत से हैं, लेकिन उससे पहले जो है वो congress पार्टी को अगर अपनी मजबूती दिखानी है, वाकई में congress पार्टी चाहती है कि देश से भारतीय जनता पार्टी की सरकार को हटाना है तो तमाम कद्दावर नेताओं को जो है वो चुनावी मैदान में उतारना होगा, जिससे कि चुनावी मुकाबला जो है वो कुछ हद तक बनाया जा सके। अन्यथा अगर बात करें तो लगातार जो वो चर्चाएं यही चल रही है कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो सरकार बना सकती है। अब ऐसे में congress पार्टी सरकार बनाएगी या भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाएगी वो तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन चर्चाएं जो है वो फिलहाल यही जो है वो चलती हुई दिखाई दे रही है कि अगर congress के कद्दावर नेता आ जाते हैं तो मुकाबला जो है वो काफ़ी चुनौती भरा जो है वो भारतीय जनता पार्टी के तमाम प्रत्याशियों के लिए हो सकता है। खैर, आपको क्या कुछ लगता है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और जो congress के कद्दावर नेता हैं, चाहे वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, चाहे रणदीप सुरजेवाला हैं, चाहे कुमारी शैलजा हैं, चाहे वो किरण चौधरी हैं या और भी जो नेता हैं, उन तमाम नेताओं को जो है वो चुनाव लड़ना चाहिए लोकसभा का या नहीं लड़ना चाहिए, ये भी अपनी राय कमेंट में जरूर कीजिएगा।